गर्मी इन दिनों पूरे चरम पर है। गर्मी के कारण सिर्फ आम आदमी, पशु पक्षी नहीं बल्कि विद्युत उपकरण भी बेहाल हैं। खबर मंदसौर के चंबल कॉलोनी स्थित विद्युत ग्रिड और बीपीएल चौराहा के विद्युत ग्रिड से है, जहां पर भीषण गर्मी के चलते विद्युत विभाग के उपकरण भी अधिकतम भार के कारण काफी गर्म हो रहा है। तापमान 45 डिग्री के आसपास चल रहा है, लेकिन लोड और गर्मी के कारण ट्रांसफार्मर का तापमान 80 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। ऐसे में इनको ठंडा रखने के लिए विद्युत विभाग पंखे और कूलर का सहारा ले रहे हैं ताकि आपूर्ति में कोई बाधा ना हो।
मंदसौर जिले में भीषण गर्मी का कहर जारी है। दिन का तापमान 45 डिग्री के आसपास पहुँच गया है और 45 डिग्री से राहत पाने के लिए लोग घरों में एसी, कूलर, पंखे का सहारा लेते हैं और ये पंखे, कूलर्स और जितने उपकरण है वो तभी सही सलामत चल पाएँगे जब यहाँ से विद्युत सप्लाई बराबर होती रहेगी। आमतौर पर विद्युत ग्रिड का तापमान साठ पैंसठ डिग्री सेल्सियस रहता है, लेकिन गर्मी इतनी है कि इनका टेम्परेचर बहुत हाई हो गया है और इनको ठंडा करने के लिए लगातार यहाँ पर पंखे लगाए गए हैं। यही हालत जो है बीपीएल चौराहे पर विद्युत ग्रिड की है, वहाँ पर भी जो ट्रांसफार्मर है वो बहुत गर्म हो गए हैं, वहाँ पर कूलर लगाया गया है और लगातार इनको ठंडा किया जा रहा है ताकि लोगों को बिजली पर्याप्त मात्रा में मिलती रहे, अबाधित रूप से बिजली मिलती रहे, लोग पंखे और एसी कूलर उनके लगातार चलते रहे। यही एमपीईबी की कोशिश है कि उपकरण खराब नहीं होना चाहिए, विद्युत ग्रिड से सप्लाई बराबर होती रहना चाहिए ताकि लोग परेशान न हो और उनको जो बिजली मिल रही है वो अबाधित रूप से मिलती रहे और गर्मी से कहीं न कहीं से जो राहत देने वाली बात है, पंखे, कूलर, एसी, वो उनको लगातार ठंडी हवा देते रहे। नरेंद्र धनोतिया, News18, मंदसौर। मंदसौर जिले में भीषण गर्मी का।
से संवाददाता सुशील कौशिक, भोपाल से प्रशांत शर्मा, आशीष जैन दमोह से जुड़ गए हैं। तो सबसे पहले तो सुशील आपके पास आते हैं। ग्वालियर चंबल अंचल में हम देख पा रहे हैं कि भीषण गर्मी है, 45 के पार भी कई इलाकों में पारा पहुँच चुका है।
बिल्कुल, देखिए ग्वालियर चंबल अंचल की बात करें तो यहाँ भीषण गर्मी है और गर्मी का आलम यह है कि जो पारा है नौ तपे के तीसरे दिन 45 डिग्री से पार जा चुका है, 46 डिग्री के आसपास मैक्सिमम शहरों का तापमान चल रहा है। ग्वालियर चंबल अंचल के सभी जिलों की अगर बात करें, भिंड, मुरैना, ग्वालियर, श्योपुर, ये ऐसे ज़िले हैं जहाँ तापमान का पारा 46 डिग्री के आसपास चल रहा है। और मौसम विभाग ने जिस तरह का अनुमान जताया था कि इस बार नौ तपे में भीषण गर्मी पड़ेगी, तो उसके मुताबिक भीषण गर्मी ही पड़ रही है, हीट वेव चल रही है। यही वजह है कि कई इलाकों में येलो अलर्ट के साथ ऑरेंज अलर्ट भी यहाँ मौसम विभाग ने दिया था। इसके साथ ही एडवाइजरी भी जारी की है मौसम विभाग और स्वास्थ्य विभाग ने कि दोपहर 12 से लेकर शाम 4 बजे तक के बीच हीट वेव चलने का खतरा है और इसमें जो सफ़र करने से बचना चाहिए, दोपहिया वाहनों से चलने से बचना चाहिए। इसके साथ ही बच्चे और बुजुर्गों को इस 12 से 4 के गर्मी के दौरान घर से ना निकलने की सलाह दी। इसके साथ ही जो लोग निकल भी रहे हैं कामकाजी लोग, वो अपने साथ पानी सहित अन्य व्यवस्था जुटाएँ ताकि गर्मी से किसी तरह से उन्हें कोई परेशानी ना हो। तो कहीं ना कहीं मौसम विभाग का अनुमान है कि अब दस जून तक इसी तरह की गर्मी का सामना करना पड़ेगा, लेकिन दो जून तक ये नौ तपे की गर्मी, भीषण गर्मी रहेगी।
आ, बिल्कुल, प्रशांत के पास चलते हैं। प्रशांत, भोपाल में कैसी स्थिति है? अब अब गर्मी तो बहुत ज्यादा पड़ ही रही है, लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि इससे लोगों को परेशानी भी है और तीसरा दिन नौतपे का आज चल रहा है।
देखिए, अगर हम बात करें रेणु, तो सुबह से थपेड़े, लू के थपेड़े या कहें कहें कि गर्म हवाओं के थपेड़े लगने शुरू हो जा रहे हैं। सुबह नहीं हो रही है बल्कि दोपहर हो रही है और बहुत और भारी परेशानी सड़कों पर आपको कोई नज़र नहीं आ रहा होगा।
हम्म।
और इक्का दुक्का लोग अगर नज़र आते हैं तो वो केवल उन रेहड़ियों पर जहां शीतल पेय पदार्थ मिलता है वहीं पर आपको लोग नज़र आते हैं। लेकिन दूसरा अगर दूसरी बात करें हम तो पिछले कई सालों का रिकॉर्ड बीते दिन ने तोड़ दिया है।
हम्म।
45 से ज़्यादा पारा यानी 45.6 के पास पारा जा पहुंचा बीते दिन का। और 2016 में ज़रूर छियालीस दशमलव सात फीसदी अगर हम कहें तो भोपाल का अभी तक का सबसे ज़्यादा तापमान रहा था, लेकिन बीता दिन उसके बेहद नज़दीक पहुंच गया और वो भी मई महीने का ही महीना था, मई 21 मई था जब 2016 में ये तापमान पहुंचा था।
हाँ।
तो यानी अगर हम कहें तो भोपाल इस दौरान बहुत गर्म है, सबसे गर्म है तो कहना गलत नहीं होगा। लगातार लू चल रही है, heat wave चल रही है, खतरा लगातार बना हुआ है। लोगों को बहुत एहतियात बरतने की ज़रूरत है। जब तक आपका बहुत ज़रूरी कोई काम नहीं है तो सड़कों पर मत आइए, घर से बाहर मत निकलिए।
जी।
यही जो एक्सपर्ट्स हैं लगातार सलाह भी दे रहे हैं, डॉक्टर्स भी यही लगातार मशवरा दे रहे हैं कि आप लगातार शरीर को हाइड्रेट बनाए रखिए, लगातार शीतल या फिर पानी लगातार पीते रहें। अगर घर से बाहर हैं तो भी धूप से कोशिश करें बचें, धूप से सीधा टकराव ना हो आपका तो ज़्यादा बेहतर है।
जी।
कोशिश यही करनी चाहिए हर व्यक्ति को राजधानी भोपाल में।
बिल्कुल प्रशांत, और साथ ही दर्शकों को एक वीडियो भी दिखा रहे हैं टीवी पर कि एक महिला है जो छत पर धूप में ही कढ़ाई रखी है और उसमें वो पूड़ियां तल पा रही है।
जी।
समझिए कि कितनी तेज गर्मी पड़ रही है। आशीष भी जुड़े हैं, साथ ही खंडवा समेत जायसवाल भी जुड़ चुके हैं। तो पहले तो आशीष के पास चलते हैं। आशीष, देख पाते हैं कि जो कस्बाई इलाके हैं वहां पर पानी की भीषण समस्या देखने को मिलती है, लोगों के पास उपयोग के लिए पानी नहीं मिल पा रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में ज्यादातर दिक्कतें ये देखने को मिलती है, महिलाएं इससे बहुत ज्यादा परेशान होती हैं। कैसे हालात हैं वहां पर गर्मी के चलते?
आपको बताना चाहूंगा, गर्मी का मौसम जो तेजी गर्मी है, दमोह जिले में भी 45 के ऊपर पारा पहुंच चुका है और नौ तपे के तीन दिन जो हैं लगातार तप रहे हैं और सुबह से ही इस तरह के हालात होते हैं कि लोग घरों से निकलना नहीं चाहते, लेकिन परेशानी होती है। तो कस्बाई इलाकों की, ग्रामीण अंचलों की यदि हम बात करें तो यहाँ पानी की समस्या सबसे ज्यादा बढ़ चुकी है। हालांकि शासन के द्वारा दावा तो किया जाता था कि सभी को पानी दिया जाएगा, लेकिन ग्रामीण अंचलों की यदि हम बात करें, जो हमने आज खबर प्रमुखता से News18 पर दिखाई है, उसमें करकोई नाम का गाँव है, वहां पर लोग कुएं में नीचे उतर करके पानी भरने को मजबूर हैं, वहां से लोग पानी भर रहे हैं और तब उनकी कभी प्यास बुझ पा रही है। तो ग्रामीण अंचलों में पानी की समस्या काफी बढ़ चली है। शहरी अंचलों की यदि बात करें तो वहां पानी की समस्या तो नहीं है, लेकिन गर्मी इतनी तेज है कि लोग हलाकान है। अभी जो ढाई बजे का वक्त है इसमें इतनी तेज लू चल रही है कि छाए में भी इस तरह से लग रहा है कि हम यहाँ पर खड़े कैसे हों। जो लोग कामकाजी लोग जो निकलते हैं उनको परेशानियां काफी होती है। तो कस्बाई इलाकों की, ग्रामीण अंचलों की जो स्थितियां हैं वो पानी संकट को लेकर के, जल संकट को लेकर के है और जिसको लेकर के लोग काफी ज्यादा परेशान हैं। शहरी अंचलों में भी लोग परेशान हैं तो भीषण गर्मी से हैं। और दमोह का तापमान जिस तरह से है कि अभी कुछ दिन पहले जो दमोह का तापमान था वो देश में सबसे अग्रणी जो टॉप टेन की जो लिस्ट थी उसमें दमोह का तापमान था।
हम्म।
तो ऐसे में जो गर्मी की जो स्थिति है वो दमोह जिले के हाल लोगों के बेहाल है और लोग अब सड़कों पर नजर नहीं आते, सड़कें भी खाली नजर आती हैं। और इस तरह की स्थिति दमोह के कस्बाई और ग्रामीण अंचलों की भी है जहां पर जल संकट के चलते लोग काफी परेशान देखे जा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
और अमित आपके पास आते हैं, खंडवा में कैसे हालात है? खासतौर पर यह भी बताइए कि पानी की उपलब्धता है या नहीं, लोगों को क्या पानी के लिए परेशान होना पड़ता है, क्योंकि कई इलाकों में ऐसी ही समस्याएं ज्यादातर इस वक्त देखने को मिल रही हैं।
जी बिल्कुल, खंडवा की अगर बात करें तो ये पूरा जो निमाड़ क्षेत्र है इसको गर्मी के लिए पहचाना जाता है और पारा लगातार 45 के पार बना हुआ है। पिछले एक सप्ताह से यही हाल है, निमाड़ भट्टी की तरह तप रहा है और लोग परेशान हैं। इस बीच अगर पानी की बात करें तो जल संकट से भी लोगों को दो चार होना पड़ रहा है। खंडवा में जो पानी लाया गया है, नर्मदा जल 50 किलोमीटर दूर से लाया गया है और ये पाइपलाइन पिछले एक सप्ताह में चार बार फूट चुकी है। लोग सड़कों पर उतरने को मजबूर है, चक्का जाम कर रहे हैं, लेकिन पानी नहीं मिल, मिल रहा है। आज विपक्ष ने भी आक्रोश जताया, यहाँ तक कि यहाँ के जो नेता प्रतिपक्ष है वो टावर पर भी चढ़ गए। उनका कहना है कि जल संकट से निजात दिलाई जाए, जो पाइपलाइन बार बार फूट रही है, जिस कंपनी ने ये पाइपलाइन डाली उस पर एफआईआर की जाए। तो इस तरह के हालात है, नौतपा में लोग यहाँ परेशान हैं। अगर घर से बाहर निकल भी रहे हैं तो गर्मी से बचाव के जतन करके ही निकल रहे हैं, लगातार गलातार कर रहे हैं, लगातार वो इस तरह के प्रयास कर रहे हैं कि भीषण गर्मी।
जी ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया आप सभी का तमाम जानकारी साझा करने के लिए।